पिछले वीडियो में हमने 1947-48 वॉर के बारे में जाना। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक यहाँ है। इस वीडियो में हमने देखा था कैसे माउंटबैटन प्लान ने भारत को बांटा और प्रिंसली स्टेट्स को कोई एक देश का हिस्सा बनने को कहा, पर जम्मू कश्मीर के महाराज अपना अलग देश बनाना चाहते थे। पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर हथियाने के लिए ब्रिटिश ऑफिसर्स के साथ प्लान 1947 में ही बना लिया था। ये प्लान था ऑपरेशन गुलमर्ग। ये प्लान अक्टूबर 1947 में एग्जीक्यूट हुआ। ऑलमोस्ट 1 लाख पाकिस्तानियों ने इस वॉर में पार्टिसिपेट किया। जब महाराजा हरि सिंह को इस वॉर का स्केल के बारे में पता चला तो उन्होंने भारत से मदद मांगी और एक्सचेंज में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया। 26 अक्टूबर 1947 को जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा बन गया। अगले दिन भारतीय सेना जम्मू कश्मीर को बचाने श्रीनगर पहुंचती है। ऑपरेशन गुलमर्ग 3 फ्रंट से एग्जीक्यूट होना था: श्रीनगर फ्रंट, जम्मू फ्रंट और गिलगिट फ्रंट। श्रीनगर फ्रंट को भारत ने बैटल ऑफ शाल्टेंग के बाद हरा दिया था। अंग्रेज चाहते थे कि गिलगिट पाकिस्तान का हिस्सा बने, क्योंकि पार्टीशन के बाद भी वो कमज़ोर देश पाकिस्तान को कंट्रोल कर सकते थे। इसलिए ब्रिटिश ऑफिसर कैप्टन ब्राउन ने गिलगिट को पाकिस्तान का हिस्सा घोषित कर दिया। पाकिस्तान ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि लड़ाई इतनी लंबी चल जाएगी। उनके पास लड़ाई फंड करने के पैसे नहीं बचे थे। तो जिन्ना ने माउंटबैटन को आरबीआई से पैसे रिलीज करवाने के लिए कहा। माउंटबैटन ने गांधी जी को मोहरा बनाकर पैसे रिलीज करवा लिए। माउंटबैटन एक तरफ गांधी जी को पैसे रिलीज करने के लिए कन्विंस कर रहे थे और दूसरी तरफ नेहरू को जम्मू कश्मीर का केस यूएन ले जाने के लिए। माउंटबैटन का कहना था कि इंडिया का केस कास्ट आयरन केस है, नेहरू ये केस नहीं हारेंगे। कहते हैं माउंटबैटन ने नेहरू को कन्विंस करने के लिए अपनी वाइफ एडविना का इस्तेमाल किया। ये माउंटबैटन और एडविना की बेटी पैमेला हिक्स अपनी किताब में भी लिखती हैं। जब कोर्ट में एडविना और नेहरू के बीच लिखे गए लेटर पब्लिक करने की बात कही तो कोर्ट ने मना कर दिया, कहते हुए कि इससे ब्रिटिश रॉयल्टी और भारत के संबंध खराब हो सकते हैं। ऐसे लेटर्स पब्लिक है जिसमें एडविना जिन्ना को साइको बोलती हैं। उससे तो ब्रिटिश रॉयल्टी और पाकिस्तान के रिलेशंस खराब नहीं हुए, तो नेहरू और एडविना के बीच के लेटर्स में ऐसा क्या हो सकता है? जनवरी 1948 में नेहरू कन्विंस होकर जम्मू कश्मीर का केस यूएन ले जाते हैं। नेहरू का ये डिसीजन हर तरीके से इंडिया के इंटरेस्ट के अगेंस्ट जाता है। यूएन में केस पहुंचते ही ब्रिटेन यूएस को कन्विंस करने लगता है कि कश्मीर यूएन के कंट्रोल में होना चाहिए और भारत और पाकिस्तान की आर्मी से कश्मीर की आर्मी बनाई जाए। इन शॉर्ट, लोग हमारे और राज यूएन का। पर ब्रिटेन अमेरिका को कन्विंस नहीं कर पाया।
फिर शेख अब्दुल्ला के सपने बड़े होने लगे। महाराजा के बाद अब शेख अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर पर राज करना चाहते थे। वो इंडियन डेलीगेशन का पार्ट बन के यूएन जाते हैं। वहाँ वो यूएस से जम्मू कश्मीर को इंडिपेंडेंट देश बनाने की बात करते हैं, पर अमेरिका ने शेख अब्दुल्ला के प्लान में भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया। नेहरू का कश्मीर केस यूएन में ले जाना इसलिए गलत था क्योंकि वहाँ कोई जस्टिस की बात नहीं कर रहा था। सब अपना अपना फ़ायदा देख रहे थे। ब्रिटेन का फ़ायदा था कि जम्मू कश्मीर भारत का पार्ट ना बने, फिर चाहे वो पाकिस्तान के पास जाए या यूएन के कंट्रोल में रहे। मार्च 1948 में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने रेजोल्यूशन पास किया जिसके 3 स्टेप्स थे। पहला, पाकिस्तान अपनी फ़ौज जम्मू कश्मीर से विड्रॉ करेगा, फिर इंडिया मिनिमल फ़ौज जम्मू कश्मीर में रखेगा और फिर यहाँ प्लेबिसाइट होगा। पर पाकिस्तान ने अपने ट्रूप्स विड्रॉ करने से मना कर दिया। इतनी लूट, मर्डर और रेप के बाद ऑब्वियसली जम्मू कश्मीर की जनता भारत की साइड लेती। जब फर्स्ट स्टेप ही नहीं हुआ तो बाकी के स्टेप्स नहीं हुए। जब यूएन में ये सब चल रहा था तो जम्मू और गिलगिट फ्रंट में क्या चल रहा था, देखते हैं। जम्मू फ्रंट में ब्रिगेडियर उस्मान अपनी ब्रिगेड के साथ छांगर पर कंट्रोल कर चुके थे, पर पाकिस्तान ने छांगर वापस कब्जा लिया और ब्रिगेडियर उस्मान को नौशहरा में धकेल दिया। Then lieutenant general Cariappa ने ब्रिगेडियर उस्मान को नौशहरा के पास कोट एरिया को कैप्चर करने का आइडिया दिया। ब्रिगेडियर उस्मान ने इस ऑपरेशन को ऑपरेशन किपर का नाम दिया, जो फील्ड मार्शल करियप्पा का निकनेम था। मिशन सक्सेसफुल हुआ। इसके बाद का पाकिस्तान का नौशहरा पर अटैक बुरी तरह से फेल हुआ। 1000 पाकिस्तानी मारे गए और उतने ही इंजर्ड हुए। इंडियन साइड में 33 सोल्जर्स शहीद हुए। इसके बाद ब्रिगेडियर उस्मान ने झांगर रिकैप्चर किया। पाकिस्तान आर्मी झांगर वापस लेने में लगी रही, पर ब्रिगेडियर उस्मान ने पाकिस्तान की हर कोशिश नाकाम करी। पाकिस्तान को फ्रस्ट्रेशन इस बात का भी था कि मुस्लिम होते हुए भी ब्रिगेडियर उस्मान अपनी जन्मभूमि भारत के लिए लड़े। पाकिस्तान उन्हें गद्दारी करने के लिए नहीं ललचा पाया। थक कर पाकिस्तान ने ब्रिगेडियर उस्मान के सर के लिए 50,000 रुपए का इनाम अनाउंस करा। ब्रिगेडियर उस्मान अपने देश के लिए लड़ते हुए शहीद हो गए। हम जम्मू फ्रंट में जीतने लगे थे। स्कर्दू को लेफ्टिनेंट कर्नल शेर जंग थापा होल्ड कर रहे थे। मई आते आते पाकिस्तान ने कारगिल, द्रास और जोजिला कैप्चर कर लिया और स्कर्दू को तीनों साइड से घेर लिया। स्कर्दू से कंटिन्यूअसली रीइंफोर्समेंट की रिक्वेस्ट आती रही, पर एयर कॉमोडोर मेहर सिंह ने इतनी हाई ऑल्टीट्यूड पर आर्मी को एयरलिफ्ट करने का आइडिया सपोर्ट नहीं किया। धीरे धीरे ट्रूप्स को रियलाइज होने लगा कि उन्हें रीइंफोर्समेंट नहीं मिलेगी। उनका खाना और एम्यूनिशन भी खत्म होने लगे। अगस्त आते आते वो जानवरों का खाना खा रहे थे और पाकिस्तान से लड़ रहे थे। 8 महीने स्कर्दू को पाकिस्तान से बचाने के बाद हमारा डिफेंस गिर गया। दुश्मन अब लेह की तरफ बढ़ रहा था।
जनरल रॉय बुचर उस टाइम के Indian army commander then lieutenant general Cariappa से जम्मू कश्मीर का ऑपरेशन का कंट्रोल लेना चाहते थे ताकि जम्मू कश्मीर भारत का नहीं पाकिस्तान का हिस्सा बने। अगस्त में जनरल बुचर ने ऑर्डर्स दिए कि कोई भी ऑपरेशन करने से पहले आर्मी हेडक्वार्टर्स यानी जनरल बुचर से परमिशन लेनी पड़ेगी। पर लेफ्टिनेंट जनरल करियप्पा इस ऑर्डर के सपोर्ट में नहीं थे क्योंकि इससे लेह, कारगिल, कश्मीर वैली और अल्टीमेटली इंडिया की सिक्योरिटी खतरे में पड़ जाती। अगले महीने जनरल बुचर फिर ऑपरेशंस रोकने की कोशिश करते हैं। वो थ्रेटन करते हैं कि अगर जम्मू कश्मीर में ऑपरेशंस नहीं रुके तो वो रिज़ाइन कर देंगे। नेहरू टेंस थे। सरदार पटेल ने बुचर को रिज़ाइन करने की परमिशन दे दी और कहा कि ऑपरेशंस तो नहीं रुकेंगे। इसके बाद जनरल बुचर नेहरू को लेटर्स लिखने लगे। इसमें उन्होंने कहा कि इंडियन आर्मी इतनी कैपेबल नहीं है कि वो ये जंग जीत जाए, कि इंडियन सोल्जर्स में और लड़ने की ताकत नहीं है, कि ये ऑपरेशन बंद कर देना चाहिए। अल्टीमेटली नेहरू बुचर की बातों में आ जाते हैं और 1 जनवरी 1949 को ऑपरेशंस बंद हो जाते हैं। पर उससे पहले then lieutenant general Cariappa Leh बचाने का प्लान बनाते हैं। लेह तक पहुंचने के तीन रास्ते थे। नेशनल हाईवे 1 जो जोजिला, द्रास और कारगिल से होते हुए लेह पहुंचता, पर पाकिस्तान इस एरिया को कंट्रोल कर रहा था। दूसरा, रीइंफोर्समेंट को एयर ड्रॉप करना, पर लेह की हाइट स्कर्दू की हाइट से ज़्यादा है। हाइट की वजह से एयर कॉमोडोर मेहर सिंह ने ट्रूप्स को स्कर्दू में एयरलिफ्ट करने से मना किया था, तो लेह में कैसे होता। तीसरा, मनाली से लेह आना। उस टाइम यहाँ कोई रोड नहीं थी। सोल्जर्स मनाली से ट्रैक करना शुरू करते और लेह का रास्ता ढूंढते। तीनों ऑप्शन यूज़ किए गए। नेशनल हाईवे 1 वापस लेने की कोशिश हुई। एयर कॉमोडोर मेहर सिंह को लेह में लैंड करने के लिए कन्विंस किया गया और मनाली से स्काउट्स लेह की तरफ निकल गए। कुछ दिनों में ही स्काउट्स से रेडियो कांटेक्ट टूट गया। पाकिस्तान लेह के दरवाजे पर था। धीरे धीरे ट्रूप्स की सप्लाई खत्म होने लगी। मौसम खराब होने के वजह से एयर सपोर्ट नहीं मिल सकता था। जोजिला को रिकैप्चर करने की दो कोशिश पहले ही नाकामयाब हो चुकी थी। पाकिस्तान लेह पर अटैक करने ही वाला था कि मेजर हरिचंद के अंडर स्काउट्स मनाली से लेह पहुंच जाते हैं, पर पाकिस्तान अपनी आर्टिलरी गन से कंटिन्यूअस फायरिंग कर रहा था। इसको रोकने के लिए 6 सितंबर को इंडियन आर्मी ने अपना पहला सर्जिकल स्ट्राइक किया। मेजर हरिचंद और उनकी टीम रात को दुश्मनों के एरिया में गए और उनकी सारी हावित्जर गन्स को खराब करके सुबह वापस आ गए। ये सब पाकिस्तान के अटैक को डिले कर रहा था, पर अल्टीमेटली अगर लेह बचाना था तो नेशनल हाईवे पर कंट्रोल करना ज़रूरी था। जोजिला रिकैप्चर करने के लिए then lieutenant general Cariappa ने ऑपरेशन बाइसन लॉन्च किया। इसको हेड कर रहे थे lieutenant colonel Rajendra Singh. Plan था जोजिला में टैंक्स लाना।
आज के टाइम जोजिला में ट्रक चलते हैं, पर 1948 में ये सिर्फ एक म्यूल ट्रैक था, मतलब सिर्फ खच्चर ले जाने का रास्ता था। यहाँ पर टैंक्स पाकिस्तान कभी एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकता था। ये टॉप सीक्रेट मिशन था। पाकिस्तानी खुले में कश्मीरी वेश में घूम रहे थे। अगर वो टैंक्स को जोजिला बढ़ते हुए देखते तो वो ये इन्फॉर्मेशन जोजिला में बैठे पाकिस्तानियों तक पहुंचा देते और वो एंटी टैंक माइंस यूज़ करके भारत का प्लान खराब कर देते। इसलिए टैंक्स के पार्ट्स को अलग अलग किया गया और फिर जम्मू से बाल्टल लाया गया। इससे दुश्मनों को पता नहीं लगा कि ये टैंक्स शिफ्ट हो रहे हैं। बाल्टल में टैंक्स के पार्ट्स को फिर से जोड़ा गया। इस बीच आर्मी इंजीनियर्स ने जोजिला के रास्ते को टैंकेबल रोड बनाया। कई जगह पर पाकिस्तान ने इंजीनियर्स पर अटैक करा, पर इंजीनियर्स दिन रात अपने काम में लगे रहे। ये एक टाइम सेंसिटिव ऑपरेशन था। जोजिला को बर्फ गिरने से पहले कैप्चर करना था क्योंकि ठंड में जोजिला बंद हो जाता है। इंजीनियर्स ने रिकॉर्ड टाइम में अपना काम कंप्लीट करा। इन इंजीनियर्स को हेड कर रहे थे मेजर थंगराजू। उनके कंट्रीब्यूशन को रिकग्नाइज करते हुए इस रोड का नाम थंगराजू रोड पड़ा। अक्टूबर तक अटैक के लिए सब तैयार था, पर स्नोफॉल शुरू हो गई। इस वजह से टैंक्स ऊपर नहीं चढ़ पा रहे थे। पर लेफ्टिनेंट कर्नल राजेंद्र ने ऑपरेशन बंद नहीं किया। 1 नवंबर को उनको एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी मिली और उन्होंने टैंक्स को ऊपर चढ़ा दिया। टैंक्स ने गुफाओं में छुपे बैठे पाकिस्तानियों पर फायर किया। दुश्मन बिल से बाहर निकलता है और सरेंडर कर देता है। कुछ ही घंटों में जोजिला को हम कैप्चर कर लेते हैं। जोजिला जीतने के बाद द्रास, कारगिल और लेह से पाकिस्तानियों को निकाल फेंका। अगर then lieutenant general Cariappa Leh नहीं बचाते और बुचर के दबाव में आ जाते तो आज हमारा मैप कुछ ऐसा दिखता। लेह रिकैप्चर करते करते हम नवंबर एंड में आ गए थे। ठंड के वजह से लड़ाई को कुछ महीने रोकना पड़ा। ब्रिटेन को रियलाइज हुआ कि अगर ठंड के बाद लड़ाई फिर से रिज्यूम होती है तो भारत पाकिस्तान से पूरा जम्मू कश्मीर ले लेगा। इसलिए ब्रिटेन यूएन और अपने ब्रिटिश ऑफिसर्स के साथ मिलके लड़ाई को ठंड में ही रोकने का प्लान बनाते हैं। इस तरह पाकिस्तान के पास एटलीस्ट कुछ तो जम्मू कश्मीर बचता। यूएन ने 1 जनवरी 1949 को इंडिया की तरफ से जनरल बुचर और पाकिस्तान की तरफ से जनरल ग्रेसी से सीज फायर साइन कराया। इस वजह से हम लड़ाई जीतते हुए भी पीओके खो बैठे। यूएन का इंटरफेरेंस यहीं ख़त्म नहीं हुआ। यूएन ने एक नई बॉडी बनाई, UN military observation group between India and Pakistan. इसमें बाकी देशों की मिलिट्री के लोग कश्मीर में रहेंगे और कश्मीर की सिचुएशन यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को रिपोर्ट करेंगे। भारत इसको ख़त्म करने की मांग 2014 से कर रहा है, पर पाकिस्तान चाहता है कि ये बना रहे। आफ्टर ऑल पाकिस्तान चाहेगा कि कश्मीर से रिलेटेड जितनी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन उनके पास हो उतना बेटर है। होपफुली भारत सरकार फॉरेन मिलिट्री को कश्मीर से परमानेंटली बाहर कर देगी।
कहते हैं history is the best teacher. History के इस एपिसोड से मुझे रियलाइज़ हुआ कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में सब देश अपने अपने फ़ायदे के लिए काम करते हैं, जस्टिस के लिए नहीं। तो अगर आपको जस्टिस चाहिए तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस पर भरोसा करने की जगह अपनी खुद की कैपेबिलिटीज़ पर भरोसा करना चाहिए। आपने क्या सीखा? जय हिंद।